बिना टाइम खराब किए। ऑडियो वीडियो में तो कोई दिक्कत नहीं, एक बार Vaijayanti good morning, Rahul, audio video में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लीज़ एक बार कंफर्म कर देना। Akshay good morning. Akshay clear है सर, मॉर्निंग में अक्सर क्लियर रहता है। गुड मॉर्निंग साहब, सुभाष, वैजयंती, चलो जी ठीक है। अ, वहीं से स्टार्ट करें हम लोग। गुड मॉर्निंग अजीत, वहीं से स्टार्ट करें जहां कल ख़त्म किया था। और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आपने होमवर्क नहीं किया होगा, ठीक है। और अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ एग्जाम में कई बार। और किसी बच्चे ने मुझे बताया था सर ये ए वाई टी वाई के यार, मे बी आपके बुक का टी वाई के वन, क्वेश्चन नंबर वन। सारी कहानी ये थी कि इन्वेस्टमेंट हमको करना था पचास लाख और तीन साल का सी एफ ए टी दिया हुआ था। और इसके अलावा ये कह रहा था कि आप एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालिए of this venture assuming independent probability. वैसे सर कल पढ़ा क्या था ये तो बताओ, सही बात है, याद कैसे आएगा। एक था हर्ट्स और एक था, एक है हिलियर। एक डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट था, हाँ सर। ये कब काम आता था? हर्ट्स एक शॉर्टकट था। अल्टीमेटली हम क्या कर रहे थे इससे, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकाल रहे थे और इससे भी स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकाल रहे थे, ठीक है सर। ये कहाँ काम आता था सर, ये कब लगता था? ये लगता था जब कैश फ्लो परफेक्टली डिपेंडेंट हो। और ये कब लगता, परफेक्टली डिपेंडेंट हो तब, ठीक है ना ईशा, सही है बोल रहे। और ये कब लगता है? जब कैश फ्लो इंडिपेंडेंट हो। जी सर। अब स्टैंडर्ड डेविएशन में ये दोनों एक ही बात बोलते हैं। सर हिलियर मॉडल में वेरिएंस क्यों कंसीडर किया जाता है ये भी बता दीजिएगा। पक्का राहुल, अभी मैं बताऊंगा ना तो अभी आप उसमें घुस जाओगे, जबकि वो मुझे पोर्टफोलियो से रिलेटेड है तो मैं जैसे ही क्वेश्चन खत्म होता क्वेश्चन के लास्ट में बताऊंगा। हालांकि मैं नहीं जानता कि वो पोर्टफोलियो से पहले समझ में आएगा कि नहीं, पर पक्का बताऊंगा, आज की क्लास में ही बताऊंगा।
ठीक है सर, परफेक्टली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। अब इसमें फॉर्मूला था स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकालने का, और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकालना है तो फॉर्मूला था standard deviation of cash flow one divided by one plus R one plus standard deviation of cash flow two divided by one plus R two. इस तरह से चलते थे। Standard deviation of cash flow N divided by standard, sorry one plus R N, ऐसा करते थे। ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे। आगे चलते, आगे यहाँ की बात करते सर, यहाँ की बात करें क्या? यस, हिलियर में क्या होता था सर? हिलियर में होता था स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकालते थे। शर्त यहाँ थी, वहाँ standard deviation of cash flow one का आप वेरिएंस लेते थे। अच्छा, मतलब variance of cash flow one लेते थे। और फिर जब यहाँ करते थे तो यहाँ सर होता था one plus R N into two, sir N का मतलब ईयर, इंटू टू, टू से मल्टीप्लाई होता था। और ये क्यों होता था, ये शायद किसी बच्चे ने मुझे बताया था कि सर क्योंकि ऊपर स्क्वायर हो रहा है, वेरिएंस हो रहा है, तो इसको भी हमें करना चाहिए, और वो लॉजिकली सही है। Plus standard deviation of cash flow, ये वन था, ये टू, तो वन प्लस आर और यहाँ एन इंटू टू, मतलब दो साल है तो टू इंटू टू कर देंगे। हाँ जी, हाँ जी, वेरिएंस की वजह से स्क्वायर होता। और फिर समझ लिए थे हम लोगों ने। तो ये सारा कल डिस्कस किया था। कल पूरे के पूरे दो घंटे या तो टाइम पास हुआ है या तो ये डिस्कशन हुआ है, इसके अलावा हमने कोई काम नहीं किया। ठीक है सर। और आज इसका एप्लीकेशन, और आज वाकई बहुत सारी बातें भी होगी। तो वापस आ जाते हैं क्वेश्चन पे, question number thirty seven. Question number thirty seven में आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है, और ये मान के कि इंडिपेंडेंट प्रोबेबिलिटी है, हालाँकि एनपीवी निकालते समय हमारी डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट काम का नहीं है। और रेट कितना लेना है आपको सिक्स परसेंट के हिसाब से। ठीक है, तो एक काम करते, कल डिसाइड हुआ था, अच्छा ये हाँ समरी होना चाहिए ना यार। ठीक है सर, ये आपकी समरी बनी जो कल हमने पढ़ा था।
ओके, लिख लिया होगा। अब हम क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं, ठीक है चंद्रकांत। अब सुनो ध्यान से मेरी बात। इस क्वेश्चन में मैं बहुत कुछ सिखाने की कोशिश करूँगा। इस क्वेश्चन से बहुत सारी चीजें, ऐसे कॉन्सेप्ट निकल के आएँगे। ऐसा नहीं कि हिलियर और हर्ट्स के अलावा भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट आएँगे। अच्छा क्वेश्चन है। तो सर ऐसा है, फिफ्टी लाख हमको इन्वेस्टमेंट करना है। यस, पहले साल का कैश फ्लो दिया, दूसरे साल का कैश फ्लो दिया, तीसरे, टोटल मिलाकर कितने साल है? टोटल मिलाकर थ्री इयर्स है। और वो हमसे एक्सपेक्टेड एनपीवी पूछ रहा है। अगर एक्सपेक्टेड एनपीवी पूछ रहा है तो हमारे बीच में आपस में डिसाइड हुआ था कल कि सर फर्स्ट ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो उसको डिस्काउंटिंग करेंगे सिक्स परसेंट से, सेकेंड ईयर का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो उसको डिस्काउंटिंग सिक्स परसेंट से, और थर्ड ईयर, और माइनस क्या कर देंगे, माइनस फिफ्टी लाख कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। चलो पहला काम वही करते हैं। आज की क्लास का पहला कैलकुलेशन हमारा स्टार्ट हो रहा है। फर्स्ट हमें एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है। सबसे पहले हम एक काम करते हैं, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालते हैं। हाँ, डेविएशन के लिए वैजंती का आंसर आ गया। खैर मैं भी पहुँच रहा हूँ वैजंती में, थोड़ा सा लेट चल रहा हूँ। तो फर्स्ट ईयर का, क्योंकि यार मैं क्वेश्चन बना रहा हूँ और बहुत सारे बच्चों का ये कहना है कि सर आप थोड़ा लिख भी लिया करो, मतलब सर अब हम उतने, बहुत सारे बच्चे होते हैं यार कैलकुलेशन में उतने फास्ट नहीं होते, तो मैं भी थोड़ा बहुत लिख कर काम करूंगा। अब यार एक बात बताओ, जीरो लगाना है कि जीरो नहीं लगाना? तो लगा लेते हैं, ठीक है, नहीं भी लगाओ क्योंकि आल-, आगे मालूम है जबरदस्त चीजें होने वाली, वेरिएंस इंटू इक्वल टू होगा, स्क्वायर होगा तो इतना सारा जीरो आ जाएगा। हाँ सर, सर जीरो नहीं भी लगा के काम करेंगे तो हो जाएगा कि हाँ जी, फिर बाद में जीरो लगा लेंगे, देखेंगे तो फोर्टीन इंटू मतलब सर रुपीज इन लैक्स में fourteen into point one plus eighteen into point two plus twenty five into point four plus forty into three. और आंसर फर्स्ट का वैजंती ने आंसर दिया था अभी सेकंड ईयर का, चलो दे ही देगा कोई ना। ईयर टू, अच्छा इतना सुबह सुबह, fifteen into point one plus twenty into point three plus thirty two into point four plus forty five into point two. पहले का ट्वेंटी सेवन आ रहा है, ठीक है जी, बिल्कुल सही। Year three, point one, point three, point four और point two, eighteen into point two plus twenty five five plus thirty five into two. Third year का ट्वेंटी नाइन पॉइंट थ्री जीरो सही है, सेकेंड ईयर का, सॉरी सेकेंड ईयर का twenty nine point three zero, third year का ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन जीरो। अब यार हमको क्या निकालना है, हमको निकालना एनपीवी, तो एनपीवी तो यही हो जाएगा। फैक्टर से करूँ कि सीधा करूँ? सर सीधा डिवाइड वाले से कर लीजिए। Twenty seven divided by one point zero six power one plus twenty nine point three zero divided by one point zero six power two plus twenty seven point nine zero divided by one point zero six power three minus fifty.
डिवाइड वाले से ही कर रहे हैं हम लोग। और ये एनपीवी आ रहा है क्या? एनपीवी तो नहीं आता होगा, पच्चीस पचहत्तर मतलब एनपी, ये तो पीवीसीआई आ रहा है, ठीक है। Seventy four point nine seven three PVCI आएगा may be, minus fifty, twenty four point nine seven three, ठीक है, twenty four point nine seven three इतना सारा है। मुझे नहीं मालूम बुक में उसने जीरो लेकर किया कि नहीं किया। Twenty four point nine seven NPV. हाँ जी, निशिता, ईशा, एनपीवी में, हाँ एनपीवी आएगा twenty four point nine seven, fifty minus किया है, फिफ्टी लैक्स, ठीक है जी, ठीक है सर। तो पहला काम तो हो गया, बुक में जीरो लेकर किया है, आप भी बाद में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, अगर बुक में भी अगर जीरो लेकर नहीं किया है तो बहुत अच्छी बात है। बुक में भी जीरो लेकर किया है तो हमेशा एक रूल्स मान लेते हैं ना यार हम लोग, हमेशा मान लेते हैं कि चलो ठीक है इंटू जो भी आएगा ना इंटू कितने वन लाख से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। हाँ सर, अभी सुनो ध्यान से, अब सुनोगे ध्यान से। अब बोल रहा है possible deviation in the expected value. अब दो तरीके हैं यार, या तो पाथ से जाए या तो, अ, मॉडल लगाए, शॉर्टकट जो हमारे पास है। अब सुनना, सुनोगे ये बच्चे, लिखना नहीं है, सिर्फ सुनना है बात को, क्योंकि यार वैसे तो क्योंकि अभी अभी किया तो याद होगा, पर फिर भी जब मैं यहाँ पहुँचा तो अब मैं टेंशन में आ गया कि क्या किया जाए। अगर मैं सोच रहा हूँ पाथ पे जाए तो क्यों, कौन से वाले पाथ पे जाए, it means अब समझ लो काम की चीज है यार। सर आज पैसा लग रहा है पचास, ठीक है, और एक साल बाद ये सिचुएशन है, मतलब point one, point two, point four और पॉइंट थ्री, ठीक है, मॉडल ही लगाएँगे। अब सर और क्या हो सकता है, ये कब का कैश फ्लो, एक साल के बाद का, फोर्टीन हो सकता है, एटीन हो सकता है, ट्वेंटी फाइव हो सकता है और फोर्टी हो सकता है। अब यार पाथ ऐसे बन रहा है।
या फिर, या फिर, या फिर, या फिर ऐसे बन रहा है। बस मैं कह रहा हूं कि इस क्वेश्चन में बस मुझे बताओ कि ये फर्स्ट वाला ऐसे बनाएंगे पाथ या फिर इस तरह से बनाएंगे, समझ रहे हो ना आप? सर इतना टाइम क्यों लगा? टाइम इसलिए कि ये वाला सेकंड ईयर में ऐसे, ये सेकंड ईयर है, ये सेकंड ईयर में ऐसे बनेगा कि एक ऐसे बनेगा। It means option number A या ऑप्शन नंबर बी, किस तरह से पाथ बनाएंगे अगर बनाना होता तो। किसी बच्चे का कहना फुलझड़ी निकल रहा है। हाँ जी, ए या बी, अगर पाथ बनाना होता तो कैसे बना? कुछ बच्चों का आंसर आ रहा है ए, जिन बच्चों का आंसर आ रहा है ए, उनका ये मानना है कि ये जो कैश फ्लो है ये परफेक्टली डिपेंडेंट है, और जिन बच्चों का मानना है बी, उनका ये कहना है कि ये इंडिपेंडेंट है। अब बताओ कि इस क्वेश्चन में ये परफेक्टली डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला हर्ट्ज मॉडल का यूज होगा, अगर इंडिपेंडेंट है तो हिलियर मॉडल यूज होगा। कैसे पता लगेगा कि परफेक्टली डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है? बारीकियां सीखना पड़ेगा भाई, बारीकियां हमको सीखना है। हाँ जी सर, आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा ये वाला जो सोच रहा है ये गलत है, ये वाला ही। उसकी वजह क्या है? हाँ निशिता, इंडिपेंडेंट। और कौन सा मॉडल लगाओगे? अगर इंडिपेंडेंट है तो हिलियर मॉडल लगाओगे, ठीक है। और हिलियर मॉडल लगा रहे हो तो सुनोगे सुनोगे सुनोगे, हिलियर मॉडल क्यों सर? कैसे पता लग रहा है कि ये इंडिपेंडेंट है? सर क्वेश्चन में लिखा है इंडिपेंडेंट, क्वेश्चन में लिखा है इंडिपेंडेंट है। और सर क्वेश्चन में मान लो नहीं लिखा तो, अगर क्वेश्चन में लिखा ही नहीं रहता कि डिपेंडेंट है कि इंडिपेंडेंट है, हिलियर मॉडल लगाना है कि हर्ट्ज मॉडल लगाना है, अभी तो लिखा हुआ है, अभी लिखा हुआ मतलब हमको हिलियर लगाना है। सवाल है कि अगर क्वेश्चन में लिखा ही नहीं होता तो, तो हमेशा एज्यूम करना, ठीक है सर। तो चलो निकाले, यस सर।
मैंने कहा कि अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा रहता तो हमेशा हम एज्यूम करेंगे कि कैश फ्लो इंडिपेंडेंट है, मतलब हमेशा हिलियर मॉडल ही लगेगा। दैट्स इट, हिलियर मॉडल ही लगेगा। सर इस बात को लिखवा दोगे? यस, इस बात को मैंने तो पॉइंट नंबर टू कर रहा है possible deviation in expected value. ICAI हमेशा इंडिपेंडेंट मान के चलता है, अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा है तो हमेशा हम हिलियर मॉडल लगाएँगे। उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं दिया उन्होंने, आप अल्टरनेटिव एजम्पशन ले सकते हो, पर इंस्टीट्यूट ने जो ले रखा है वैसे ही ले। मैं लिखवाऊँगा इस बात को, लिखोगे point number two possible deviation in the expected value, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन। ये सब चीजें जो मैं लिखवा रहा हूँ ये क्वेश्चन में आपको कभी नहीं लिखना है, हम अपने समझने के लिए लिख रहे हैं। क्वेश्चन में दिया है कैश फ्लो इंडिपेंडेंट, तो Hillier model if question silent, question silent about dependent और इंडिपेंडेंट है ना, यूज हिलियर मॉडल ऑलवेज। क्यों? आईसीएआई।
उद्धव का कहना है सर कितना स्पेस छोड़ना है ये बता दो प्लीज। उद्धव हमने कुछ भी नहीं किया, बस इतना ही लिखा है, दैट्स इट, इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखा, ठीक है। और इसकी ज़रूरत नहीं है, ये तो मैंने आपको जो बोला था, बच्चों ने जो पूछा था वही लिखवा दिया, तो इसको तो मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है, इसकी ज़रूरत नहीं, मुझे यहाँ काम करना है, मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। लिख लिया, वैसे इसको क्या लिखोगे, मतलब था ही नहीं कुछ भी लिख लिया, तो आपको खुद को अपने नोट्स में अपनी कॉपी में लिख लेना चाहिए था अपने हिसाब से। चलो हम स्टार्ट कर रहे हैं। और इंस्टीट्यूट ने कहीं भी शब्द यूज नहीं किया हिलियर मॉडल की हर्ट्स मॉडल, कहीं भी यूज नहीं किया, ठीक, आपका मतलब नाम यूज नहीं किया है। तो अब बच्चे परेशान है सर, पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में नाम दे रखा, इट मीन्स याद रखना कि यार ये शब्द तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। तो यार कैसे निकालते थे हिलियर मॉडल में, मैं तो वो भूल गया भाई इन चक्करों में। सर हिलियर मॉडल में क्या करते थे हम लोग? हाँ आईसीएआई बड़ा वाला पूछेगा पक्का आपसे। हाँ हिलियर मॉडल में हम करते क्या थे सर? हिलियर मॉडल में हम काम क्या करते थे, हम इसका एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकालते थे, यस, और उससे क्या करते थे हम लोग, standard deviation of cash flow निकालते थे फर्स्ट ईयर का, फिर standard deviation of cash flow निकालते थे सेकंड ईयर का, और standard deviation of cash flow निकालते थे थर्ड ईयर का। आप लोगों की किस्मत इतनी जोरदार है कि आपने ऑलरेडी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लिया है। यस, अगर आपने एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लिया है तो फिर तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकता है आराम से सर, मतलब 14 माइनस ट्वेंटी सिक्स स्क्वायर वो तो निकल जाएगा। तो फर्स्ट ईयर का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते, सेकंड ईयर का निकालते, थर्ड ईयर का निकालते हैं। सर जीरो लगाना है कि नहीं लगाना? आप लगा सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, मेरे पास स्पेस कम है, मुझे कैलकुलेशन में ज़्यादा टाइम लगता है, बाकी आपकी मर्जी, आप जीरो लगा के कर सकते हो। ठीक है सर, तो मैं निकालने जा रहा हूँ standard deviation of cash flow. सबसे पहले 14 माइनस ट्वेंटी सेवन।
मैं फर्स्ट ईयर का लिखूँगा, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का नहीं लिखूँगा। इसका मतलब बच्चे समझदार है यार, हर चीज़ नहीं लिख सकता, आप भी जानते हो। Fourteen minus twenty seven into point one, sir fourteen minus plus eighteen minus twenty seven, sir probability है point two plus twenty five minus twenty seven, two point four plus forty minus twenty seven, point three. ठीक है सर। फर्स्ट ईयर का ये सेकंड ईयर क्या निकल रहा हमारा? Standard deviation of cash flow, standard deviation of cash flow और third year standard deviation of cash flow three. Akshay का कहना है सर फर्स्ट ईयर का आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन eighty five point nine point two four.
अच्छा वो वेरिएंस आया होगा अक्षय, उसको स्क्वायर रूट करोगे तो 9.24 के आसपास आ जाएगा, अगर हम दो ही डिजिट में ले रहे हैं तो। ठीक है, फाइनल है 9.24। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप समझदार हो यार, कुछ तो आपको करना होगा। रशिका 10.19, फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर? सर सेकेंड ईयर का ही होगा, फर्स्ट ईयर का तो 9.24 है। मैं और भी आंसर का वेट कर रहा हूँ। ओहो, आंसर में वेरिएशन आ रहा है और निशिता का आंसर आ रहा है 9.9, चंद्रकांत का भी तो मेजोरिटी है, तो देख लेना रशिका कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं होगा। 9.9, ठीक है सर। ईशा का भी 9 पॉइंट, मतलब ये मेजोरिटी का आंसर आ गया 9.9। मानसी का आंसर आ रहा है थर्ड ईयर का 8.6। हाँ, अक्षय का भी आंसर आ गया, चंद्रकांत का भी आ गया। तो एक बार अब आंसर तो निकाल लिया आप लोगों ने, गुड। एक बार लिख लोगे, लिखा नहीं होगा मैं जानता हूँ, आंसर निकाला होगा, एक बार लिख भी लोगे बच्चे, क्योंकि फिर आपको ही समझ में नहीं आएगा कि हे भगवान हमने क्या निकाला एक्चुअल। जब रिवीजन करोगे ना तो खुद ही को समझ में नहीं आएगा किधर से आया ये करके, तो प्लीज लिख लेना।
हाँ फर्स्ट वाले से याद रह- आ जाएगा, बिल्कुल सही है। पर ना बच्चे समझते नहीं है, कुछ बच्चे इसका मैसेज आया कि सर आप लिखा करो पूरा, मैं पूरा लिखूँगा तो फिर क्या मतलब पढ़ाई का, लाइव क्लासेस का तो मतलब नहीं, फिर तो रिकॉर्डेड में तो मैं पूरा ही लिखता हूँ, कोई फर्क नहीं। हाँ जी सर हो गया। अब हमारा काम है कि हमें स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी निकालना। और अगर मैं कहूँ स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है एनपीवी, मैं लगा रहा हूँ हिलियर मॉडल। आईसीएआई इन शब्दों का यूज नहीं करता है, नहीं भी लिखोगे, नाम याद नहीं भी रहेगा तो चल जाएगा। और अगर लिख देते हो तो नंबर काटेगा नहीं। हो सकता है जो पेपर चेक कर रहा हो उसको अच्छा खासा नॉलेज है तो उसको मजा आ जाएगा कि चलो यार बच्चे को पता तो है कम से कम। तो हम निकाल रहे हैं standard deviation of. Sir formula लिखेंगे कि फॉर्मूला किसी ने भी नहीं लिखा है, ठीक, फॉर्मूला कहीं भी नहीं लिखा गया, फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, हम सीधा कर रहे हैं। Sir standard deviation of NP मतलब उन्होंने लिखा 9.24, हाँ सर, और इसका क्या किया square divided by discounting rate कितना है 1.06 और पावर हो गया 2। क्यों हुआ वो आपको पता है। आगे सर क्या है 9.93 स्क्वायर किया तो क्या आ गया variance, yes, divided by 1.06 और पावर क्या हो जाएगा 4। और फिर लास्ट वाला कितना है 8.62 square divided by 1.06 power 6। हाँ पावर 2 पावर 4 पावर 6। क्यों हो रहा वो मैंने डिटेल में डिस्कशन कर दिया है। कुछ बच्चों को पता नहीं क्या हो जाता है, अभी तो नहीं, जब पहले कैपिटल बजटिंग था ना, सुनो हद तो तब होती है जब बच्चे फोर्टी, अक्षय का कहना सर 14.37 आ रहा है। हाँ अक्षय बिल्कुल सही है। अब देखो मुझसे क्या होता है जब एग्जाम में जो जिंदगी में कभी करते नहीं हो ना, जैसे क्लास करते वक्त या टेस्ट देते वक्त, वो आप एग्जाम में करते हो। सर ग-, क्या किया था बच्चों ने, सुन लो क्या किया था।
और आंसर शीट, और क्या किया सुनो उन्होंने, उन्होंने कहा सर मैंने ऐसे किया, ये किया, ये किया, और मैंने सोचा एनपीवी दिख रहा था सर मुझको, हाँ तो एनपीवी दिख रहा था तो मैं, मुझको तो किसी ने बताया था और मुझे वही याद रहा, मैंने माइनस फिफ्टी कर दिया। हे भगवान, छोड़ो यार, ठीक है सर, हो जाता है। एनपीवी दिखता तो पीवीसीओ माइनस करते, ऐसा याद आ जाता है। आंसर आ रहा है फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन। सबका आंसर सही है, सिंपल था सर। इस, इस चीज के लिए कल आपने पूरे दो घंटे बर्बाद कर दिए। हाँ, इसी चीज के लिए बर्बाद किया अगर मैं। चले जी आगे, पहला काम हो गया, दूसरा काम हो गया, ये सबका निकल गया, मुझे ऐसी उम्मीद है। Third, how would standard deviation of the present value distribution help in capital budgeting decision? भाई ये तो टाइम पास है, ये थियरी है, थियरी लिखना कि भाई स्टैंडर्ड डेविएशन का क्या यूज होगा कैपिटल बजटिंग डिसीजन में, थियरी लिखा हुआ भर भर के। हाँ सर, थियरी बहुत सारा लिखा हुआ है, तो थोड़ा सा लिखवा दो ना यार सर, ये क्वेश्चन खत्म करवा दो, हम उसको देख के थोड़ी नहीं लिखेंगे। चलो तो थोड़ा सा थियरी भी लिख लेते हैं। क्या पूछा है आप, कैपिटल बजटिंग डिसीजन में प्रोबेबिलिटी प्रेजेंट वैल्यू डिस्ट्रीब्यूशन में स्टैंडर्ड डेविएशन का कैसे यूज किया जाता है, क्या यूज है, कितना हेल्प करता है। Standard deviation is a measurement of risk. If two projects having same NPV.
then select the project having lower standard deviation. दो प्रोजेक्ट अगर सेम एनपीवी है या फिर हम वो प्रोजेक्ट कर, सेलेक्ट करेंगे सर जिसका एनपीवी ज़्यादा है और डेविएशन कम है, ऐसा आप ऐसा भी लिख सकते हो, जो लिखना लिखो, स्टैंडर्ड डेविएशन के विषय में हमारा लिखा हुआ है वो चीज़ लिखवा रहा हूँ। In case of conflict it means project A having higher NPV and project B having lower standard deviation. आप कहोगे तो आप तीन पेज लिख दोगे इस पे एग्जाम्पल के साथ, बिल्कुल आराम से इतना लिख सकते हो कि क्या नहीं लिख सकते। अगर कॉन्फ्लिक्ट है, प्रोजेक्ट ए का एनपीवी ज्यादा है, प्रोजेक्ट बी का डेविएशन कम है, then decision is taken on the basis of CV, और सीवी निकालने का फॉर्मूला भी डालता हूँ। और सर चाहो तो हम सीवी निकालने का एग्जाम्पल भी लिख देंगे, छोड़ो यार हो गया, इससे ज़्यादा क्या लिखोगे। Lower CV means lower risk, sufficient.
हो गया जी। कुछ नहीं है, ये सब तो आप लिख सकते हो, बहुत सारा लिख सकते हो, और कम स-, ऐसे लिखो कि यार पढ़ने वाले को समझा पाओ कि यार देखो एग्जाम्पल लिख दिया करो, अगर ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आ रहा ना कि क्या लिखना है, एग्जाम्पल के साथ कर लो। सपोज एक्स ये कर, ठीक है सर, हो गया। <clears throat> क्वेश्चन खत्म हो चुका है, लेकिन एक पॉइंट ऐड कर रहा हूं, उसका आंसर चाहिए। एक पॉइंट ऐड कर रहा हूं। What is the probability of best NP? Question number 13 भी सेम है। हाँ, वो आपको होमवर्क देने वाला हूँ, बस मेरा बस ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में मैंने एक पॉइंट ऐड किया है क्योंकि अक्सर वो पूछ लेता है कि बताओ बेस्ट एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी, बेस्ट एनपीवी आने की दिख रहा है, और बेस्ट कब आएगा सर? जब हर साल पहले साल आ जाए सर 40,000, दूसरे साल आ जाए 45,000 और तीसरे साल आ जाए 48,000, तभी तो बेस्ट हुआ। इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है? हाँ जी, आपसे आंसर चाहिए जल्दी से। बेस्ट एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी क्या है? Point zero six, point double zero six, सभी का आंसर है पॉइंट डबल जीरो सिक्स। कैसे निकाला sir? Point three into point two into point one, point three into point two into point one, zero point, हाँ वाह यार कितने बच्चे, बिल्कुल पॉइंट डबल जीरो सिक्स, बिल्कुल सही आंसर सर। अब हम तैयार हो चुके हैं, आप कोई भी क्वेश्चन पूछ लो प्रोबेबिलिटी पर का हम बता सक-, सकते, आराम से बता सकते हैं सर।
जॉइंट प्रोबेबिलिटी, बिल्कुल सही अक्षय, बिल्कुल सही, पॉइंट is double zero six, मांगा नहीं था क्वेश्चन में, हमने कर लिया। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग अब, यस सर आगे बढ़ रहे हैं। एक और टॉपिक पे डिस्कस करना, पर अभी मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ, पहले क्वेश्चन बनाएँगे। Question number thirty nine homework, question number thirty nine homework, ठीक है, हो जाएगा। एक बार पढ़ दूँ या पढ़ने की, सर आप होमवर्क दे दीजिए ना, मांग क्या रहा है, एक्सपेक्टेड एनपीवी मांग रहा है, बना लेंगे, पॉसिबल डेविएशन मांग रहा है, बना लेंगे, दिक्कत क्या है। और लिखा भी तो है इंडिपेंडेंट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, और डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है, सिक्स परसेंट। बस मैंने कहा ना एक टॉपिक डिस्कस करना है, वो आज नहीं करूँगा, अभी नहीं करूँगा, मैं रुक के करूँगा। वो डिस्कस करना है कि सर रिस्क फ्री क्यों, रिस्क फ्री क्यों, वजह क्या है, यही मुझे डिटेल में डिस्कशन करना पड़ेगा कि यार छह परसेंट समझ में आता है कॉस्ट, ये रिस्क फ्री का क्या चक्कर है, यही समझाना। अभी रुक जाते हैं, अभी मैं बहुत ज्यादा, अ, कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ, एक्चुअली मैं आपको बता रहा हूँ कॉन्सेप्ट ना सुबह सुबह कभी नहीं पढ़ाने चाहिए सर, उसकी वजह बच्चे सो जाएगी। और अभी मैं बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट, पहले आप आज कैलकुलेशन वाला काम कर रहे हैं, होमवर्क है question number thirty nine. Sir risk free क्यों, ये भी क्या क्वेश्चन हुआ, पिछले क्वेश्चन में भी तो रिस्क फ्री था। हाँ पर मैंने पढ़ा ही नहीं, मैं भी जानता हूँ पिछले क्वेश्चन में भी रिस्क फ्री रेट था, इस क्वेश्चन में भी रिस्क फ्री रेट है, और आश्चर्य की बात है हमें रिस्क फ्री ही यूज करना है, बस इसमें कॉन्सेप्ट समझाना है, दैट्स इट। चले आगे चले हम लोग, आप छह परसेंट से डिस्काउंटिंग कीजिए, that's it. Question number thirty eight, एक क्वेश्चन ये करना है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी पहले करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर जीरो पे आ जाइए, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से करना। Question number forty, question number forty ना शुभांशु, उनका कहना है सर ये हमारे स्टडी मैट का क्वेश्चन है, टी वाई के सेवन है, question number forty T Y K seven, ठीक है, हाँ question number forty, thank you Shubhanshu. चलो जी तैयार हो सब लोग? हाँ सर पढ़ रहे हैं।
बहुत ज्यादा कैलकुलेशन लगेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, good question. Following are the estimates of the net cash flow and probability of a new project. Initial investment दिया है कि 4 लाख का हो सकता है या 4 लाख का हो सकता है या तो 4 लाख का हो सकता है। टाइम पास किया, 4 लाख 4 लाख 4 lakh. Estimated net after tax cash flow per year, per year. Sir इसका मतलब है हर साल आएगा 1 से 5 साल तक। सर हर साल कितना आ सकता है? या तो 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख ऐसे आएगा, या तो एक दस, या तो एक बीस। और 1 लाख आने की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव और point five, point three, point five, point two. और सेल्वेज वैल्यू भी दिया है आफ्टर टैक्स। पहला क्वेश्चन है सेल्वेज वैल्यू दिया है twenty thousand, fifty thousand, sixty thousand, ठीक है। और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना दिया है? 10%। सबसे पहले क्या निकालना है सर? ये कैश फ्लो इंडिपेंडेंट है कि डिपेंडेंट है? अभी हमें सोचना ही नहीं है। जब भी बोलेगा एनपीवी निकालो तो कभी नहीं सोचना है। तो सबसे पहले बोल रहा है एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालिए। कैसे निकाला जा सकता है एक्सपेक्टेड एनपीवी? सर तीन टाइप के सिनारियो हम नॉर्मल पाथ अप्रोच से भी कर सकते हैं, आप किसी भी अप्रोच से कर सकते हैं। 1 लाख, एक दस, एक बीस हर साल आएगा, per annum, per annum, per annum. तो क्या एनपीवी निकाला जा सकता है सर? एक एक लाख आएगा 5 साल तक, एक दस। सर एक काम करते ना हम लोग, एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल देते हैं सर, या फिर एक काम करते हैं सर, हम इसको लेकर एनपीवी निकाल लेते हैं, इसको लेकर एनपीवी निकाल लेते हैं और इसको लेकर, मतलब सर हम 3 एनपीवी निकाल लेते हैं, काम हो जाएगा। हाँ, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर से करेंगे। तो मैं आपसे ये बोल रहा हूँ, तो एक काम करते ना यार, ये एनपीवी निकाल लेते और ये एनपीवी निकाल लेते और ये एनपीवी निकाल लेते, इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता। यस, चलो जी, पहला काम कर रहे हैं एक्सपेक्टेड एनपीवी। ठीक है जी, एक्सपेक्टेड एनपीवी देखें।
सर पाथ अप्रोच से एनपीवी, हाँ एनपीवी के लिए पाथ क्या है, एनपीवी तो एनपीवी है। तो सबसे पहले इस सिनारियो से, तो सिनारियो वन करके लिख सकते हैं क्या? हाँ लिख सकते हैं। हर साल आएगा एक लाख। फैक्टर कितना है सर? दस परसेंट के हिसाब से और पाँच साल तक आएगा तो वन सिक्स कितना, three point seven nine one और माइनस कितना कर, नहीं और भी है, सेल्वेज भी है सर, सेल्वेज भी है, फैक्टर दिया नहीं है तो मैंने तीन डिजिट में ली। और सर सेल्वेज कितना है? सेल्वेज है बीस हज़ार। पॉइंट सिक्स टू वन और सर माइनस कितना करेंगे? चार लाख, तो पहला एनपीवी निकल जाएगा। एक lakh into three point seven nine one M plus बीस हज़ार into point six two one M plus M R C minus चार लाख, ये तो नेगेटिव आ गया, eight four eight zero negative. ठीक है सर, अब बात करते सिनेरियो टू। और सिनेरियो टू में कितना आएगा? एक लाख दस हज़ार, one lakh ten thousand into three point seven nine one plus कितना आएगा यहाँ? Fifty thousand, two point six two one और माइनस कितना करोगे यार वापस? फोर लैक्स। सेकेंड एनपीवी और सिनेरियो थ्री, एक lakh one lakh twenty thousand, one lakh twenty thousand two three point seven one plus Sixty thousand into point six one minus चार लाख। Prashant, Isha four eight, Nishita third का निकल गया है फाइव, ठीक है। सेकंड का प्रशांत है four eight zero six zero, four eight zero six zero और Nishita five four zero two four zero. ज़्यादा नहीं है, ऐसा नहीं लग रहा है। Five four zero two four zero एक बार फिर भी कंफर्म कर लेना, मुझे पता नहीं, थोड़ा सा शायद वो प्रेजेंट वैल्यू हो सकता है। हाँ, प्रेजेंट वैल्यू रहा होगा। थर्ड का आ रहा है nine two one eight zero, ठीक है, thank you Kishan, nine two one eight zero. Prashant ठीक है, सबका सही है। हाँ अनिशिता, मैं समझ गया था आपकी बात, अब क्या कहना। ठीक है सर, ये काम तो हो गया। तो हमारा क्या निकला, हमारा एक्सपेक्टेड एनपीवी। एक्सपेक्टेड एनपीवी नहीं यार, एनपीवी इससे, इससे, इससे और इसको मल्टीप्लाई किससे करना है, पॉइंट थ्री, पॉइंट फाइव और पॉइंट टू से। पॉइंट थ्री, पॉइंट फाइव और पॉइंट टू से, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाएगा। Yes, minus eight four eight zero into point three plus four eight zero six zero into point five plus nine two one eight zero point two. Answer आ गया three double nine, three double nine double two. Alternative आप एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेकर भी कर सकते। तो अल्टरनेटिव हो सकता था कि हाँ सर, हर साल का आप एक एक लाख रुपए, एक दस और एक बीस, इसका हम एक्सपेक्टेड निकालते हैं और इसका भी एक्सपेक्टेड निकालते हैं और फिर प्रेजेंट वैल्यू निकालते, ऐसा भी कर सकते थे, एक ही बात।
सर ऐसे क्यों निकाला? वैसे उसके पीछे, उसके पीछे रीजन यह था कि वो बेस्ट एनपीवी और वर्स्ट एनपीवी मांग रहा है। तो मेरे ख्याल से पॉइंट नंबर टू तो यही हो गया हमारा। Yes sir, best NP sir ये वाला, और इसकी प्रोबेबिलिटी तो नहीं मांगा, नहीं मांगा है। नाइन टू वन एट जीरो और वर्स्ट एनपीवी एट फोर एट जीरो। और आपका दिल करेगा तो ये भी निकाल लेना। वन एंड टू तो हो गए भाई। अब कुछ ना कुछ तो पूछेगा। अभी तक हमारा डि-, अ, क्योंकि एनपीवी में जरूरत नहीं है, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की जरूरत नहीं, लेकिन आगे अब तो बताना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं। अब पॉइंट नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है, सुनना क्या बोल रहा है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ अकरेंस, प्रोबेबिलिटी मांग रहा है, किस बात की probability of occurrence of worst N NPV जो आ रहा है वर्स्ट, इस एनपीवी की क्या प्रोबेबिलिटी है if cash flow are perfectly dependent. अगर कैश फ्लो परफेक्टली डिपेंडेंट है, एंड ये भी बताना अगर कैश फ्लो इंडिपेंडेंट है, दोनों कंडीशन में प्रोबेबिलिटी मांग रहा है। अब यहां सोच समझ के काम करना, अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो कैश फ्लो क्या आएगा, अगर इंडिपेंडेंट है तो कैश फ्लो क्या आएगा। सर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब समझा रहा हूं भाई, दोनों चीज पहले लिख दूं क्या मैं? हाँ सर लिख दीजिए, परफेक्टली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। इसे ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, वो मैं अपने लिए कर रहा हूं क्योंकि ना मुझे उतने इजीली समझ में नहीं आती ये चीजें। तो प्रोबेबिलिटी निकालना है अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है। सर मतलब परफेक्टली डिपेंडेंट का मतलब ये हो गया कि चार लाख आज गया, बिल्कुल सही, एक दो तीन, कितना आ गया सर? या तो एक लाख आ सकता है, या तो एक दस आ सकता है, या तो एक बीस आ सकता है। और इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है? पॉइंट थ्री।
पॉइंट फाइव और पॉइंट टू। यस सर। और परफेक्टली डिपेंडेंट का मतलब है आगे एक लाख ही आएगा, फिर एक लाख ही आएगा, फिर एक लाख ही आएगा, फिर एक दस आएगा। याद है ऐसा कुछ किए थे? और हमने यहाँ वन लिया था, परफेक्टली डिपेंडेंट का तो मतलब यही होता है। तो उस हिसाब से, उस हिसाब से पूछ रहा है कि बताइए अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो सबसे खराब एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है। आंसर बिल्कुल सही है पॉइंट थ्री, पर ये पॉइंट थ्री निकला कैसे? पॉइंट थ्री, हाँ वैजंती पॉइंट थ्री सही है, पर ये पॉइंट थ्री निकला कैसे? सर पॉइंट थ्री ऐसे निकला, point three into one into one into one into one, है ना यार, ऐसा कुछ कॉन्सेप्चुअल ये है, बाकी तो फिर जैसे समझ, हमें जॉइंट प्रोबेबिलिटी ही करना है। हाँ पॉइंट थ्री कॉन्सेप्ट यही है, point three into one into one into one, sir, पर वैसे दिखाता नहीं है आईसीएआई, वो तो पॉइंट थ्री लिखकर काम कर देता है। ठीक है सर, तो इसको एक बार लिख ले क्या? यस, पॉइंट नंबर कौन सा कर रहे हैं? थर्ड। हाँ जी किशन सही बोल रहे हो आप भी। हाँ जी सब लोगों का सही है, थ्री पॉइंट, यही तो मुझे नॉलेज चाहिए आपसे, बस इसी में पढ़ाने में जो मजा आता है ना। अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो। पॉइंट थ्री हमारे नॉलेज के लिए मैं लिख रहा हूं इसमें, आप जो लिखे point three into one into one into one into, ठीक है, हम अपने लिए लिखे कि भाई ऐसे निकला एक्चुअल में। ठीक है, अब अगर इंडिपेंडेंट है कैश फ्लो तो।
प्रोबेबिलिटी। हाँ बिल्कुल सही, यही तो चाहिए था मुझे। सर किए क्या किया क्या है, मैं बता रहा हूँ क्या किया है। आंसर सही है point zero zero two four three, बिल्कुल सही आंसर। पर हुआ कैसे सर ये बता दो प्लीज। देखो आज कितना लगा रहे हैं सर, चालीस हजार, चालीस जो भी हो चार लाख, तो लैक्स लिखो ना, चार आज गया। अब कितना कितना आ सकता है सर, वन आ सकता है और वन पॉइंट वन जीरो आ सकता है, वन पॉइंट टू जीरो आ सकता है। इसके बाद की प्रोबेबिलिटी है point three, point five, point two. मैं इसकी बात करता हूँ, बाकी को छोड़ दो। फिर तीन चांसेस हैं, one, one point one zero, one point two zero, मतलब यहाँ पॉइंट थ्री हो गया, फिर जो हो गया, फिर वन, फिर तीन चांस है पॉइंट थ्री। तो इट मीन्स यार हमको तो एक एक लाख देखना पड़ेगा। हाँ सर, मतलब पॉइंट थ्री भाई सबसे जो खराब, अ, कैश फ्लो कब आएगा, पॉइंट थ्री, फिर आएगा पॉइंट थ्री, फिर आएगा पॉइंट थ्री, फिर आएगा पॉइंट थ्री और फिर आएगा पॉइंट थ्री। क्या सबको बात समझ में आ गई है? सबसे खराब अगर इंडिपेंडेंट है तो कैसे काम होगा, point three into point three into point three इस तरह से ही होगा। हाँ बोलो, सबको बात समझ में आ रही है या नहीं? Thank God. ठीक है किशन, मानसी, शुभांशु, हाँ सर बात समझ में आ गई। एटलीस्ट हमको याद तो नहीं करना पड़ रहा, रटना तो नहीं पड़ रहा है यार। पॉइंट थ्री पावर फाइव ऐसे किया आईसीए। हाँ सर ये तो हमको समझ में आता। Point three into point three into point three into point double zero four three, point double zero two four three, ऐसे किया है आईसीए। और आप भी जानते हो ऐसे क्यों किया है। हाँ सर समझ में आ गए हम लोग। हो गया यहाँ तक? यस सर, आगे बढ़ रहा हूँ।
वन हो चुका है, टू हो चुका है, थ्री हो चुका है। अब आगे चल रहे हैं हम लोग। Point number four, point number four important है। स्टैंडर्ड डेविएशन आपको निकालना है, स्टैंडर्ड डेविएशन। और एक बार स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया तो फिर तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हम निकाल लेंगे। पहले एसडी निकालेंगे फिर coefficient of variation, assuming that there are only three stream of cash flow which are represented by each column of the table with the given probability. मुझे एसडी चाहिए, कैसे निकाला जाए, सलाह दीजिए। स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए। यही वाला पॉइंट है, इसके बाद तो कुछ बचा नहीं है। एसडी चाहिए, एसडी। स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना और कोएफिशिएंट ऑफ, अ, वेरिएशन निकालना। कैश फ्लो है बोल रहा है और प्रोबेबिलिटी उसी के हिसाब से। हाँ जी, कोई है जो बताएगा एसडी कैसे निकाला जाए? कोई मॉडल वॉडल लगाना है, ये बिल्कुल सिंपल तरीके से निकल जाएगा। क्योंकि सर एक एनपीवी मालूम है, दूसरा एनपीवी मालूम है, तीसरा एनपीवी मालूम है, स्टैंडर्ड, अ, एवरेज एनपीवी मालूम है। मतलब सर हम इस अप्रोच से तो कर ही चुके हैं, तो सर खेल ही खत्म करते हैं ना यार। अगर हमको एनपीवी दिया है तो फिर ज्यादा टेंशन ही नहीं है। प्रॉब्लम तो एनपीवी निकालने में थी। अगर एनपीवी निकाल चुके हैं हम लोग तो सीधा पाथ अप्रोच से काम कर लेते। एक एनपीवी, दो एनपीवी, तीन एनपीवी पता है, और इसके अलावा हमको एवरेज एनपीवी पता है, मीन एनपीवी, तो एसडी तो यूँ निकल जाएगा। बिल्कुल सिंपल है। और इसके अलावा आपकी कोई सजेशन हो तो आप वो भी दे सकते हैं। निशिता का कहना सर हम तो निकाल भी लिए, स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी है ना नील। यस, हिलर से निकाल सकते हैं, हिलियर से निकाल सकते हैं।
मैं आपसे बस इतना बोल रहा हूँ, हमारे पास दो अप्रोच थे, हिलियर से निकालते तो, हिलियर से निकालते तो, हिलियर से निकालते तो फिर बहुत बड़ा काम करना पड़ता, समझ रहे हो ना आप। मुझे पाँच साल तक, ये देखो हिलियर कहाँ गया, हिलियर से निकालते तो मुझे कैश फ्लो हर साल का चाहिए, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल। आप घर में ये काम हो सकता था, मेरी बच्चे कहते सर हिलियर से निकालते तो क्या होता, अगर मैं कहूँ हिलियर से निकालते तो क्या होता, तो भी आंसर यही आता। ये लो, अगर मैं हिलियर से निकालता, सुनो बच्चे, अगर मैं हिलियर से निकालता तो मैं सबसे पहले ये cash flow, expected cash flow निकालता, तो एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकलता तो वही ऐसे निकलता फर्स्ट ईयर का, फिर ऐसे किसका निकलता सेकेंड ईयर का, फिर ऐसे कैसे निकलता थर्ड ईयर का, फिर निकलता फोर्थ ईयर का, और फिर आगे क्या होता, फिर निकलता फिफ्थ ईयर का, और फिर इन सब का मुझे क्या निकालना पड़ता, स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है, हाँ हाँ, बात समझ में आ रही। बाकी आ, अगर है हिम्मत तो आप निकालोगे, और हिम्मत है घर, आज तो संडे है ना यार, हाँ सर, तो क्यों ना कुछ विशेष किया जाए। छोड़ो सर, कोई विशेष विशेष नहीं करना है हमको, हमको जैसा आप बता रहे हैं हम वैसे कर लेते। आप हिलियर से भी काम कर सकते थे। हालांकि मुझे यहाँ हिंट कैसे मिला कि यार हमें हर्ट्ज मॉडल से ही करना है, क्योंकि और कोई यहाँ से मुझे ऑप्शन नहीं दिखा, हिलियर से करते तो भी हो जाता, पर मेरे पाथ अप्रोच से ऑलरेडी आ चुका है तो फिर मैंने काम कर दिया। नॉर्मल ही ठीक है सर, यस। तो चलो काम करें यार, स्टैंडर्ड डेविएशन इन एनपीवी निकाल रहे हैं हम लोग। कौन सा पॉइंट मांग रहा था सर? Point number four, standard deviation in NPV. हमने एनपीवी कैलकुलेट कर लिया है।
पाथ से, तो हिलियर या हर्ट्स मॉडल नहीं लगा रहा है, सीधा निकाल रहा है। ये मैं अपने लिए लिखा हूँ क्योंकि कल को फिर मन में आएगा कि हिलियर या हर्ट्स क्यों नहीं लगाया। जब भी आपको एनपीवी पता है और प्रोबेबिलिटी पता है तो हमें हिलियर या हर्ट्स सोचना ही नहीं है, सीधा स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। सर याद दिलाओ, थोड़ा सा याद दिलाओ, एक सेकंड रुक, सुन लो सुन लो सुन लो। क्वेश्चन नंबर 26 था, हमने किया था क्वेश्चन नंबर 26, याद करो किसी जमाने में किया था। और उसमें हम लोगों ने जब स्टैंडर्ड डेविएशन, ये वाला क्वेश्चन था, ये आपका सीए इंटर का भी क्वेश्चन है, हाँ सर। और सीए इंटर में जब हमने ये क्वेश्चन या अभी भी किया, मैंने ये क्वेश्चन नंबर 26 आप ही का बुक का है, करवाया हूं करवाया हूं, तो उसमें ना यार, उसमें हमने टोटल मिलाकर एनपीवी निकाला था पाथ अप्रोच से, एक दो तीन चार पांच और छह, छह एनपीवी निकाला था। तो फिर जब स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना रहा ना, तो हमने हिलियर या हर्ट्स नहीं सोचा। फिर हमें ज्यादा रिसर्च नहीं करना है, हम काम कर रहे हैं, हम स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी। हाँ सत्रह आठ को मैंने करवाया करवाया था, मुझे याद नहीं है पर मैंने करवाया था इस क्वेश्चन को। चलो जी खत्म करें सर, जल्दी खत्म करना और क्लास भी जल्दी ओवर करेंगे, एक क्वेश्चन और करेंगे उसके बाद क्लास ओवर कर देंगे। पर सुनो, काम करे, एनपीवी निकला है क्या? यस, और three three double nine double two eight four eight zero minus eight four eight zero three double nine double two square, और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी? Point three plus nine two one eight zero nine two four eight zero six zero four eight zero three double nine double two का स्क्वायर। और इस बात की प्रोबेबिलिटी कितनी है? इस बात की सब प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव।
बस आगे चलते nine two one eight zero, nine two one eight three double nine double two का square into point two. Answer sir three five eight zero seven. Standard deviation है क्या? Three point eight, three five eight zero seven. Nishita, हाँ वैजंती सभी का आ गया। तो सर स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया three five eight zero seven, three five eight zero seven. Shubhanshu, Mansi सभी का सही है। Three five eight zero seven. बड़ा क्वेश्चन है यार, इस क्वेश्चन में टाइम लगता है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है। वो तो क्या है, हम लोग कर रहे हैं थोड़े से आप लोगों का साथ है। सॉरी सॉरी सॉरी, ये लो खुश। ईशा three five eight zero seven, ठीक है सर, ओके ओके। अक्षय गलती हो गई थी मुझसे, मैंने स्क्वायर रूट लगा दिया। अभी आगे चल रहा है, आगे चल रहा है, आगे चल रहा है, आगे। हाँ क्वेश्चन अच्छा है सर। इसके बाद क्या मांगा है बच्चों को मालूम है? इस क्वेश्चन में जनरली, अ, क्या समझ में नहीं आता है। अगर मैं कहूँ कि अधिकतर बच्चों का जो मेरे पास डाउट्स आया करता था किसी जमाने में, वो डाउट्स क्या आता था सुन लो। डाउट्स ये आता था सर ये क्या चक्कर है यार, point double zero two four three point three perfectly, ये बेटे ये बहुत अच्छा खासा नॉलेज चाहिए तभी होगा। ठीक है सर, पॉइंट नंबर फोर हो गया। आगे चले क्या? यस, स्टैंडर्ड डेविएशन एनपीवी हो गया। अब कर रहे हैं हम पॉइंट नंबर फाइव। फाइव में क्या मांगा है? फाइव में क्या, फाइव लास्ट वाला पॉइंट। अच्छा इसमें सीवी भी तो मांगा है पॉइंट नंबर फोर में। हाँ सर इसमें सीवी भी मांगा है, coefficient of variation, standardization and coefficient of variation. CV का फॉर्मूला है sir standard deviation divided by X bar, मतलब सर ये हो गया three five eight zero seven divided by three five eight zero seven divided by divided by divided by expected NPV कितना आया था three double nine double two.
three double nine double two, okay, coefficient of variation आ गया सीवी, हाँ जी, three five eight zero seven divided by three double nine double two, point eight nine आ रहा है, point eight sir point nine zero ले सकते हो, पॉइंट नाइन। किशन, मानसी, ईशा सबका सही है। Point eight nine seven Nishita ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सर आज जूम मीटिंग होगी क्या? हाँ जी आज होगी, सात बजे उसी टाइम पे, या थोड़ा लेट से भी कर सकते हैं ताकि आप भी थोड़ा घूम फिर कर आ जाओ और मैं आपको टाइमिंग सेट कर दूंगा। आज जूम मीटिंग होगी। चलो जी आगे चलते हैं। थक गया सर ये क्वेश्चन बनाते हुए। लास्ट पॉइंट भाई, काम खत्म करते, last point, coefficient of variation of X limited on its average project which, which is in the range of point nine five to one. क्या कह रहा, बोले एक्स लिमिटेड ने प्रोजेक्ट में पैसा लगाया हुआ है। यस, प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है एक्स लिमिटेड ने। अब यार एक्स लिमिटेड ने प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है, बोले जिस तरह का प्रोजेक्ट में पैसा लगाया है उसमें जनरली है coefficient point nine five to one generally रहता है। और आपका कितना निकला था कोएफिशिएंट, सीवी कितना निकला था सर? हमारा सीवी निकला था पॉइंट नाइन जीरो। वाओ, मतलब जनरली रिस्क ज्यादा रहता, रिस्क ज्यादा रहता है, और हमारा जो है रिस्क है वो तो पॉइंट नाइन ही तो है। Yes, if the CV of the project is found is less risky, पक्का है यार हमारा तो कम रिस्क है, तो बोल रहे हैं hundred basis points are deducted from the company's cost of capital. तो उसके बाद क्या प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? बात काश आपको समझ में आ जाए कि ये बोल क्या रहा है। बिल्कुल सिंपल पॉइंट है, पर बोल क्या रहा है? बोल ये रहा है कि जब दूसरे प्रोजेक्ट की बात करो, सिमिलर प्रोजेक्ट की, तो बोले उसमें जनरली रिस्क होता है ज्यादा, हमारा जो है वो लेस रिस्की है। हाँ जी हमारा लेस रिस्की है, तो बोले डिस्काउंट, रिस्क कम है तो डिस्काउंटिंग आरएडीआर भी कम होना चाहिए। हाँ सर, मतलब सर आरएडीआर वाला पॉइंट यहां डाल दिया है। हाँ, बोले रिस्क कम है तो आर ए डी आर ज्यादा कम होना चाहिए। हाँ, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग। बोले कितना ले? बोले हंड्रेड बेसिस पॉइंट मत ले, मतलब जो भी रेट होगा, रेट कितना है टेन परसेंट, तो बोले उसको हमें हंड्रेड बेसिस पॉइंट से कम कर देना, मतलब वन परसेंट से कम कर देना है। वन परसेंट मतलब हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स। ठीक है सर, तो डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना? बोले नाइन परसेंट लेना। और अगर बोले डिस्काउंटिंग रेट अगर हम नाइन परसेंट लेते तो क्या प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लोगे? एनपीवी निकालना है। और सुनो, क्या बेवकूफी है, ये जो एनपीवी निकाला गया है ये कितने परसेंट के हिसाब से निकाला गया है? टेन परसेंट के हिसाब से। क्या एनपीवी पॉजिटिव आया है? यस, हाँ सर, एनपीवी पॉजिटिव। कितने परसेंट से? टेन परसेंट से। अगर आप नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे तो एनपीवी नेगेटिव आएगा कि पॉजिटिव? सोचो यार थोड़ा सा। सर टेन परसेंट से ऑलरेडी पॉजिटिव है, हाँ, तो नाइन परसेंट से क्या बिल्कुल पॉजिटिव आएगा? हाँ सर, कोई रोक नहीं सकता। अगर नाइन परसेंट से पॉजिटिव आएगा तो क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? आंसर यस, खत्म कहानी। क्यों निकाला एक्सपेक्टेड एनपीवी? नंबर नहीं मिलेगा, कॉन्सेप्ट का नंबर नहीं मिलता, कैलकुलेशन का नंबर है। ठीक है जी, तो भगवान का नाम लेते हैं और फिर से निकालते हैं एनपीवी। यूनिटरी मेथड, आपको लग रहा है कि ये लीनियर होता होगा? चलो निकालते point number five, calculation of NPV, point number five. NPV. Since X Limited TV point nine zero is.
Average discounting rate should be 10 minus 1 is 9%. 9% से हम लोगों को इस एनपीवी निकालना है। अब यार एनपीवी वापस निकालना है सर, क्या किया जाए, क्या किया जाए? तीन एनपीवी निकाल कर एक्सपेक्टेड कर लेते हैं। या तो एक तरीका है this into this into this expected, और फिर क्या बचा हमारा सेल्वेज 20। हाँ सर ऐसे ही कर लेते, टेंशन खत्म। शॉर्टकट से तीन तीन एनपीवी कौन निकालेगा इसके लिए, मतलब मैं इसको किसी और तरीके से और करवा रहा हूँ। एक्सपेक्टेड कैश फ्लो एक लाख एक दस और एक बीस, एक लाख दस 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 एक बीस। क्या प्रोबेबिलिटी है? Point three five two, three five two, point three, point five और पॉइंट टू। प्रशांत का आंसर आ चुका है एक्सपेक्टेड वैल्यू 109। ये तो आ गया सर पर एनम। और एक चीज लगेगी जिसका नाम है एक्सपेक्टेड, ये वाला पॉइंट तो यार टाइम पास किया, एक्सपेक्टेड सैल्वेज वैल्यू बीस हजार into point three plus fifty thousand into point five plus sixty thousand into point two.
बीस हज़ार into point three M plus fifty thousand into point five M plus और sixty thousand plus M R forty three thousand. Sir expected N P B one lakh nine thousand into नहीं, नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है भाई। One divided one point one zero, one divide one point zero nine, एक दो तीन चार पाँच, एक सेकंड में आपका डाउट डिस्कस कर रहा हूँ। Three point eight eight nine मतलब one divide one point zero nine, एक दो तीन चार पाँच, G T three point eight nine zero, forty three thousand, one divide one point zero nine, एक दो तीन चार पाँच, zero point six five zero minus चार लाख, five one nine six, five one nine six zero N P V सही है। Project should be accepted, project should be accepted. हाँ जी, five one nine six zero सही है Prashant, project should be accepted. ठीक है सर, आज ब्रेक नहीं हुआ? हाँ, आज क्लास बिल्कुल स्मूथली चली है, कोई दिक्कत नहीं है किसी भी टाइप की।
तो क्वेश्चन अच्छा था सर। क्वेश्चन में ये कितने नंबर का आता था? पहले जब था माफा चलता था, उसके बाद फिर एस एफ एम आया, तो उस समय ये क्वेश्चन, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के आते थे, सिक्सटीन मार्क्स के क्वेश्चन आते थे। अगर मैं कहूँ पहले किसी ज़माने में सोलह नंबर का क्वेश्चन आता था, बीस नंबर का क्वेश्चन आता था, बड़े-बड़े क्वेश्चन आते थे। अब यार क्वेश्चन वही रखा है इंस्टीट्यूट ने। अब अभी का पैटर्न का, अभी आने वाला पैटर्न तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अभी जो पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से आठ नंबर दस नंबर से ज्यादा बड़ा क्वेश्चन आता नहीं है। आठ नंबर, आठ नंबर से ज्यादा बड़ा क्वेश्चन आता नहीं है। तो यार सर ये क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा? मैं कह रहा हूं कि ये क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा मा-, मायने नहीं रखता, लेकिन इसके अंदर जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, इसके अंदर जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, शायद एक और पॉइंट्स पूछ सकता है आपसे या किसी क्वेश्चन में मिक्स कर सकता है। इसलिए इस क्वेश्चन को हमें करना था और आराम से करना। अच्छा एवरेज निकाल रहे हैं, चलो जी। तो सर अब आगे क्या है, अभी आज का सीन क्या है आगे? अभी हमारे पास अभी भी टाइम बचा हुआ है आधा घंटा। आधे घंटे में टारगेट ये है, अच्छा चलो कोई बात नहीं। अब सुनो सर, अब कितना बाकी है? आ, दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन बाकी है। अब दो क्वेश्चन बाकी है और एक क्वेश्चन तो मैं आपको होमवर्क देने वाला हूँ, ठीक है। तो एक क्वेश्चन हमको करना है और किधर गया क्वेश्चन, एक फोर्टी वन बाकी है और एक थर्टी एट बाकी है, दो क्वेश्चन बाकी है। थर्टी एट मैं करवाऊंगा आपको, ठीक है सर, थर्टी एट मैं आपको करवाऊंगा और एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे दूंगा, तो हमारा काम खत्म हो जाएगा फिर, ठीक है। तो बनाए, कोशिश करेंगे कि आधा घंटा भी ना लगे, जितने जल्दी खत्म होगा उतना आपका टेंशन खत्म हो जाएगा। थर्टी एट सर ये भी क्या हमारे आईसीएआई ने डाल रखा है क्वेश्चन? यस, तो आ जाओ काम करते हैं।
T Y K five. Thank you Shubhanshu आपके साथ के लिए। T Y K five, T Y K five. नील का कहना है कि सिमुलेशन बाकी है कि हो गया? नील सिमुलेशन नहीं हुआ, आप चिंता ना करो। तो सर वो कब होगा? अभी रुक जाओ, पहले ये क्वेश्चन बना ले, फिर बात कर लेता हूं मैं कि क्या कैसे क्या करना। चलो क्वेश्चन नंबर 38, मैं आपको एक पॉइंट भी नहीं छुड़वाने वाला हूं पूरी बुक्स में, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, वो मेरी जिम्मेदारी है, आपको कुछ भी नहीं सोचना है, वो मैं करवाऊंगा, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 38 क्या लिखा हुआ है, अब स्टार्ट कर रहे हैं हम ये क्वेश्चन, कोशिश करेंगे जितना जल्दी हो जाए। प्रोजेक्ट एक्स है और प्रोजेक्ट वाई है। सर एक ही प्रोजेक्ट का तो हो नहीं रहा था हमसे, अब दो दो प्रोजेक्ट डाल के रखा है। और under the evaluation of X Y company the estimated cash flow and their probability are as below. Investment भाई प्रोजेक्ट एक्स की बात है, इन्वेस्टमेंट हो रहा है 70 लाख रुपए और प्रोबेबिलिटी दिया पॉइंट थ्री दिया है, पॉइंट फोर दिया है, पॉइंट थ्री दिया है और thirty lakh, thirty lakh, thirty lakh, fifty, forty, forty, sixty five, fifty five, forty five. Life कितने साल है सर? लाइफ है, लाइफ है, लाइफ है, तीन ही तो साल है सर, एक साल, दो साल, तीन साल का मतलब। फिर वाई के विषय में बोल, और which project is better based on NPV criteria, discounting rate आपको कितना लेना है 10%, तो एनपीवी तो निकाल ही सकते हैं। यस, एनपीवी अब मैं क्या करने वाला हूं, सिंपल वे में निकाल रहा है NPV. Sir expected cash flow निकाल लेते हैं, एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर का। इसमें वर्स्ट एनपीवी और सर होमवर्क दे देंगे क्या? मैं होमवर्क देने वाला हूं पर ये वाला क्वेश्चन नहीं दूंगा। ठीक है सर, कोई बात नहीं। मैं आपसे बोल रहा हूँ एक काम करते ना यार, पहले साल का एक्सपेक्ट, इसमें पूछ थोड़ी ना कि वर्स्ट एनपीवी बताओ और बेस्ट एनपीवी बताओ, ये सब कुछ नहीं पूछ रहा। ठीक है, ओके सर, तो हम एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालते स्पीड से और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन लिख देते हैं। ठीक है सर, बुक पर लिख लेते हैं। नहीं नहीं नहीं, स्पीड से नहीं करेंगे। इस क्वेश्चन को मुझे करवाने दो प्लीज, ये क्वेश्चन अच्छा है, उतना बुरा नहीं है। अगला क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं पक्का, और इसमें बहुत कम समय लगना है, ये तो 10 मिनट में खत्म होने वाला, 10 मिनट भी नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को, कर लेते हैं। एक्सपेक्टेड एनपीवी।
सबसे पहले बात करते हैं प्रोजेक्ट एक्स, उसके लिए एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं। ईयर वन का sir thirty into point three ten point four और सिक्सटी फाइव इंटू पॉइंट थ्री। ऐसे ही ईयर टू का, हाँ जी ये बड़ा क्वेश्चन नहीं है, ये तो फटाफट से हो जाएगा। और ऐसे ही किसका निकालोगे, ईयर थ्री का। ईयर वन का आ गया सर, चलो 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 बहुत अच्छी बात है। ईयर वन का आ गया forty eight point five zero. Akshay Mansi सबका सही है। और सर वैजंती का आंसर आ गया, ईयर टू का भी आ गया कितना, forty one point, forty one point five three, बिल्कुल सही। मानसी का भी है forty one, Akshay forty one point five three ले लिया। और मानसी का कहना है सर थर्ड ईयर का भी आ गया हमारा thirty eight point, thirty eight point five. ठीक है सर, वैसे करना कुछ नहीं था, बस हमें कैलकुलेशन कर, ये फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो का कैलकुलेशन कर लिया, ये सेकंड ईयर के कैश फ्लो का कैलकुलेशन, ये थर्ड ईयर के कैलकुलेशन, फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो, थर्ड सेकंड। अब क्या कर रहा है, अब सीधा एनपीवी निकाल रहा है, बस कुछ था थोड़ी नहीं यार इसमें। एनपीवी निकाले थर्टी एट पॉइंट फाइव, ठीक है सर, एनपीवी निकाल देते, डिवाइड वाले तरीके से ही निकाल लेते sir, yes. Forty eight point five divided by one point one zero power one plus forty one point five three divided by one point one zero power two plus thirty eight point five zero divided by one point one zero power three और माइनस क्या करोगे, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना है, सत्तर लाख।
आंसर चाहिए एनपीवी का, लिख लो पहले, लिख लो, जरूरी है लिखना, जरूरी है। कॉपी अच्छी रहे क्योंकि आपको लंबे समय के लिए कॉमन, ऐसा नहीं है कि छः महीने बाद आपका पेपर है, टाइम है। चंद्रकांत, ईशा, शुभांशु सभी का आ रहा है finally thirty seven point, that's it, simple था ये। ईशा, निशिता सभी का आंसर thirty seven point three four three one, ठीक है, वो फैक्टर या फैक्टर वेक्टर की वजह से होता है, थर्टी सेवन पॉइंट थ्री। जैसे आपने विच प्रोजेक्ट इज बेटर, ये तो यार हमको एनपीवी निकालना है, फर्स्ट का तो निकाल ही लिया, अब किसका निकालोगे, प्रोजेक्ट वाई का। और प्रोजेक्ट वाई में सुनो, हर साल एनुअल कैश फ्लो दिया है, हर साल आएगा। किस्मत ही खराब। बच्चों का कहना तब तक प्रोजेक्ट वाई करेंगे। हाँ जी, एक बार कंफर्म कर ले। हाँ एक बार फिर से कंफर्म कर लो, क्या अभी भी लैग है या फिर ईशा अभी भी ऑडियो वीडियो लैग है या फिर अब तो कोई इश्यू नहीं है ना? ये क्वेश्चन खत्म करना यार, नहीं तो रह जाएगा फिर दिक्कत है। हाँ ठीक है जी, प्रोजेक्ट एक्स का हमने एनपीवी निकाल लिया, ठीक है, थैंक यू सो मच। चलो तो अब हम क्या कर रहे थे, हमने कहा कि यार प्रोजेक्ट एक्स का निकाल लेते, अब निकाल चुके हैं, अब प्रोजेक्ट वाई का निकालना है। अब जबकि हमको प्रोजेक्ट वाई का निकालना है तो देखो एनुअल हर साल का कैश फ्लो दिया है, तो सर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते एक बार, और यही तो तीनों साल में रहेगा। यस, तो ये तो सिंपल हुआ सर। यस, तो प्रोजेक्ट वाई की बात कर रहे हैं।
Expected cash flow 40 into point two plus 45 into point five plus 50 into point three. Expected cash flow आ गया 45.50 पर एनम। यस, एनपीवी निकलते 45.50 इंटू माइनस सत्तर लाख। कर लो क्वेश्चन। वैजंती आंसर आपका 33.1। अ, निशिता बस इतना बता दो 2.487 कैसे ले लिया आपने? 2.487 किस तरह से लिया? तो 10% लाइफ कितना है? 3 साल। कहाँ लिखा है कि प्रोजेक्ट वाई का लाइफ 3 साल है? प्रोजेक्ट वाई का लाइफ 3 साल है, ये कैसे पता लग गया आपको? बिल्कुल सही। प्रोजेक्ट <laughs> एजम्पशन ले लिया सर। और एजम्पशन 3 साल ही क्यों लिया? 6 भी ले सकते थे, 5 भी ले सकते सर। आम आदमी भी समझ जाएगा कि अगर इसकी लाइफ है 3 साल तो इसकी भी 3 ही साल होगी। यस, हाँ, बस यही सोचा ना यार सर, इतने समझदार हैं हम। अगर इंस्टीट्यूट, अब इस पे सुनो, इस पे भी बवाल मचा देते बच्चे, ओहो आईसीएआई ने कितना बड़ा काम किया है, लाइफ नहीं दिया। अब भाई नहीं दिया तो नहीं दिया, ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, बिल्कुल सही है। हमने लाइफ एज्यूम किया कि वाई का भी 3 ही साल होगा, ठीक है सर। तो फैक्टर लिया आपने 2 पॉइंट कितना लिया था, one divide one divide one point one zero, एक दो तीन, two point four eight seven, forty five point five into two point four eight seven, Forty three point one six, forty three point one six. Answer कर ले फाइनली, thirty seven point three four और forty three point one six. ठीक, आंसर तो यही आ रहा है ना, कॉस्ट एटी। हाँ मुझसे गलती हो गई थी भाई, हो जाता है। कॉस्ट तो यही आ रहा ना, सॉरी एनपीवी तो यही आ रहा ना, एनपीवी, एनपीवी हाँ यही आता होगा। ठीक, ओहो मतलब एनपीवी अलग आ रहा है। Thirty three point one six, हाँ जी थर्टी थ्री पॉइंट वन सिक्स, ठीक है भाई। Final thirty seven point three four NPV है और दूसरे का एनपीवी है थर्टी थ्री पॉइंट वन फोर। तो कौन सा प्रोजेक्ट करेंगे sir? Project X should be accepted, X should be accepted due to higher NPV. बस इसी के बेसिस पे बोला था एनपीवी के, विच प्रोजेक्ट इज बेटर, कौन सा better on the basis of higher NPV, तो project X is better due to higher NPV, ऐसा लिख लें। Compute the standard deviation of the present value, SD निकालना, एसडी, ठीक है सर। तो कैश फ्लो हमको पता है, cash flow, cash flow, cash flow, SD निकल सकता है क्या और किससे निकालोगे, क्योंकि कैश फ्लो पता है तो हम कोई भी एक मॉडल लगाएँगे, या तो हिलियर लगाएँगे या तो हर्ट्स लगाएँगे। सवाल है कि हमें हिलियर लगाना है कि हर्ट्स लगाना। ये कैश फ्लो मालूम है, ये कैश फ्लो मालूम है, ये कैश फ्लो मालूम है, तो सर हम इसका standard deviation of cash flow, इसका स्टैंडर्ड, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेते हैं। हाँ जी, पाथ अप्रोच से भी कर सकते हो निशिता, कोई दिक्कत नहीं है सर। हम पर पाथ अप्रोच से करने के लिए फिर मालूम है हमको तीन एनपीवी निकालना पड़ता। कौन कौन सा एनपीवी निकालना पड़ता, फिर इसका एनपीवी, इसका एनपीवी, इसका एनपीवी अलग अलग निकालना। सर हिलियर ही लगाएँगे, यस, क्योंकि क्वेश्चन साइलेंट है।
मैंने कहा ना पाथ अप्रोच से आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, आंसर उतना ही आएगा। तो लिखोगे स्टैंडर्ड डेविएशन, क्वेश्चन साइलेंट, ये हम अपने लिए लिख रहे हैं, आईसीएआई नहीं लिखता। Clear model, project X, standard deviation of cash flow, first year 30 minus 48.50 square into 0.3 plus 50 minus 48.50 to 0.4 plus 65 minus 48.50 to point second year. Second year का तो मुझे मालूम ही नहीं, तो सेकेंड फर्स्ट ईयर का standard deviation of cash flow बताओ कि सेकेंड ईयर का standard deviation of cash flow 2।
Forty one point five three और fifty, fifty minus forty one point five, forty minus first year का थर्टी है, फर्स्ट ईयर का आ रहा है thirteen point six one percent, thirteen point six. ऐसे सेकंड ईयर का भी बता दोगे मुझे, पीछे बार बार देखना पड़ रहा है बोर्ड में, तो प्लीज कोई सेकंड ईयर का बता दे तो फिर हम काम करें। फर्स्ट ईयर का सबका आ गया thirteen point six one standard deviation. Sir second year की बात करो तो सेकंड ईयर में हमको ये लेना है thirty minus forty one point five, thirty minus forty one point five three square into point plus forty minus forty one point forty minus forty one point five square into point plus fifty five, fifty five minus forty one point five three square into को करना है स्क्वायर रूट। थर्ड का फाइव पॉइंट, सेकंड का नाइन पॉइंट सेवन सिक्स और थर्ड ईयर का standard deviation of cash flow three और ये आ गया था फाइव पॉइंट नाइन।
तो फाइनल निकाल रहे हैं हम लोग standard deviation of NPV, standard deviation of NPV 13.61 square into rate क्या लेना था, डिस्काउंटिंग 10%, तो 1.10 power 2 plus 9.76 square in 1.10 power 2 plus 5.94 square divided 1.10 power 3। Bracket लगाना है लगाओ, नहीं लगाना मत लगाओ। अक्षय मैं चेक कर रहा था आप लोगों का ध्यान है भी कि नहीं। हाँ ईशा मैं चेक कर रहा था, चेक कर रहा था आप लोग ठीक से कर रहे हो या फिर कॉपी कर रहे हो। हाँ वैजयंती आंसर आ गया शायद, शायद, शायद 15.44 या 15.43 कनिष्का। हे भगवान कितनी गलतियाँ पकड़ोगे। ठीक है राहुल, ठीक है सर। अभी सुनो, मेरे ख्याल से स्टैंडर्ड डेविएशन आप प्रोजेक्ट बी का कर लेना, प्रोजेक्ट वाई का कर लेना और डिसीजन दे देना कि यार कौन सा हमारा रिस्क के हिसाब से कौन सा अच्छा है। ये होमवर्क रहा, सेकंड वाला पार्ट कर लोगे, मुझे उम्मीद है कर लोगे, मैं यहाँ नहीं करवा रहा हूँ। सेकंड वाले पार्ट में पहले साल भी यही रहेगा, दूसरे साल भी 40, 45 और 50 रहेगा और तीसरे साल भी 40, 45, 50 रहेगा। तो आश्चर्य की बात है कि स्टैंडर्ड डेविएशन हर साल एक जैसा रहेगा, उसी का हमको प्रेजेंट वैल्यू करना है, वो हो जाएगा आपसे। ठीक है।
ठीक है सर। राहुल ऐसा है कि मुझे आपसे जो बात करनी थी वो बा, बात करनी थी कि वेरिएंस ही क्यों लिया जाता है, उस मैटर पे एक बात बची हुई। ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 आपके लिए होमवर्क है। मैं जानता हूँ आप कर लोगे, बहुत इजी। क्वेश्चन नंबर 41 होमवर्क है। और ये सर कहाँ का क्वेश्चन है? ये आपके बुक का ही क्वेश्चन है, टी वाई के आई सी ए आई मॉड्यूल का क्वेश्चन है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 41 होमवर्क है आपके लिए। अब मेरे ख्याल से ये शब्द समझ में आने लगे होंगे, परफेक्टली पॉजिटिव वाई के 8, thank you Subhash sir, T Y के 8। ठीक है, अगर आप आई सी ए आई का मॉड्यूल फॉलो कर रहे हो तो ये टी वाई के 8 है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, बहुत आसानी से बन जाएगा। अब आपको सब समझ में आने लगा होगा कि क्या परफेक्टली पॉजिटिव है, क्या चीज़ है। ठीक है सर, अब हो जाएगा हमसे, यस। तो अगर मैं कहूँ CAPITAL BUDGETING के एक एक क्वेश्चन हमने कर लिया, एक एक एग्जाम्पल कर लिया है, और एक तो ये बचा हुआ है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42। मैं काम की बात कर रहा हूं, अब थोड़ा सा ध्यान दोगे। अगर मैं कहूं क्वेश्चन नंबर 42 को छोड़ दिया जाए तो हमने सब कुछ कर लिया CAPITAL BUDGETING। टोटल बचा है क्वेश्चन नंबर 42। एक छोटा सा टॉपिक है सिमुलेशन और एक छोटा सा टॉपिक है एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू। उड़ा के पढ़ाना मुझे आता नहीं है, इसलिए ये सब टाइम लग रहा है और हमको पढ़ना पड़ेगा थोड़ा बारीकियों से, क्योंकि यार एग्जाम तो एक ही बार देना, हमको ऐसा नहीं है कि अभी समझ में नहीं आया तो फिर ठीक है अगली बार देख लेंगे, नहीं। तो सर कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूँ कि मुझे एक क्लास और लगनी है। सर आज शाम को भी ले लूँ? आज शाम को तो थोड़ा सा मुश्किल है, पर एक क्लास लगनी है जिसमें मैं क्वेश्चन नंबर 42 करवाऊंगा जो मुझे करवाना है। निशिता शाम को रख लेते, कल से पोर्टफोलियो स्टार्ट कर देंगे पक्का। एक बार कहा, क्योंकि यार आप लोगों का ना आपस में एक्चुअली क्या सभी लोग एक साथ सहमत नहीं होते इन सब चीज़ों से, इसलिए दिक्कत होती है। नहीं तो मुझे करवाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तो कभी भी करवा दूं। लाइव का यही थोड़ा सा दिक्कत होता है कि बच्चों के साथ थोड़ा सा टाइमिंग मैच करना होता।
नहीं, जूम मीटिंग तो आधे घंटे से ज़्यादा की होगी नहीं। ठीक है, तो फाइनली ऐसा ही करते हैं, और वैसे भी ज़्यादा टाइम लगेगा ना। चलो ठीक है, अभी तो कोई डिस्कशन बस ये है करीब करीब मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पर ठीक है कॉन्सेप्ट है, अच्छे से करेंगे। तो इस मैटर पे अब मैं आपको बताता हूँ कि इन तीन के लिए आ, आज ही क्लास रखना है शाम को, या तो फिर कल नॉर्मल क्लास जैसे कर रहे थे वैसे क्लास करेंगे। ठीक है, पोर्टफोलियो स्टार्ट करेंगे। पोर्टफोलियो से हमारा जो था पोर्टफोलियो से ज़्यादा समस्या नहीं जाएगी। हाँ वैजंती, मैं भी वही सोच रहा हूँ, मेरे भी कुछ पर्सनल काम है, तो कोई दिक्कत नहीं यार, एक क्लास बढ़ती है तो फिर किसी और संडे को मैनेज करेंगे। पर जब इतना किया है, इस हद तक किया है कैपिटल बजटिंग, आखिरी दो चीजों के लिए रुकेंगे नहीं। इस पे क्वेश्चन नहीं है, इंस्टीट्यूट ने नहीं डाल रखा है, कॉन्सेप्ट्स हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जब इतना किया है तो यार इन सब चीजों के लिए क्यों थोड़ा सा परेशान हूँ, करे जब इतना किया तो अच्छे से ही करेंगे। ठीक है सर, मंडे को कर लेते हैं। जो पोर्टफोलियो, जो बच्चे पोर्टफोलियो का वेट कर रहे हैं वो एक, एक क्लास और वेट कर लेंगे, क्या दिक्कत है। ठीक है सर, ठीक है, thank you so much, bye bye, happy Sunday, enjoy करो और होमवर्क जरूर करना, होमवर्क जरूर करना। Thank you.